जै स्री कृष्णा आईए सुनते हैं योगिनी एकादसी की यह कथा अर्जुन ने कहा हेत्र लोकी नार मैंने जेष्ट माह के सुक्ल पच्की निर्जला एकादसी की कथा सुने अब आप क्रिपा करके आसार माह के क्रिश्ण पच्की एकादसी की कथा सुनाईए इस एकादसी का नाम तथा महात्मिय क्या है सुव अब मुझे बिस्तार पुर्वक बताएं स्री क्रिश्ण ने कहा हे पांडू पुत्र आसार माह के क्रिश्ण पच्की एकादसी का नाम योगिनी एकादसी है इसके ब्रत से सभी पाप नश्ट हो जाते हैं यह ब्रत इस लोक में भोग तथा परलोक में मुक्ती देने वाला है हे अरजुन यह एकादसी तीनों लोकों में प्रसिद्ध है इसके ब्रत से सभी पाप नश्ट हो जाते हैं तुम्हे मैं पुरार में कही हुई कथा सुनाता हूँ ध्यान पुर्वक्स रवड करो कुबेर नाम का एक राजा अलकापुरी नाम की नगरी में राज्य करता था वह सिवभक्त था उनका हेम माली नामक एक यच सेवक था जो पुजा के लिए फोल लाया करता था हेम माली की विसालाची नाम की अतिसुन्दर इस्त्री थी एक दिन वह मान सरोवर से पुष्प लेकर आया किन्तु कामा सक्त होने के कारण पुष्पो को रखकर अपनी इस्त्री के साथ रमण करने लगा इस भोग बिलास में दो पहर हो गई खेम माली की राह देखते देखते जब राजा कुबेर को दो पहर हो गई तो उसने क्रोध पुरवक अपने सेवकों को आग्या दी की तुम लोग जाकर पता लगा हो की खेम माली अभी तक पुष्प लेकर क्यों नहीं आया जब सेवकों ने उसका पता लगा लिया तो राजा के पास जाकर बताया हे राजन वह हेम माली अपनी इस्त्री के साथ रमड कर रहा है इस बात को सुन राजा कुबेर ने हेम माली को बुलाने की आग्या दी डर से कापता हुआ हेम माली राजा के सामने उपस्थित हुआ उसे देख कर कुबेर को अतियंत क्रोधाया और उसके होट फरफराने लगे राजा ने कहा अरे अधम तुने मेरे परमपुजनिय देवों के देव भगवान सिवजी का अपमान किया है मैं तुझे स्राप देता हूँ कि तु इस्त्री के वियोग में तडपे और मृत्तिव लोक में जाकर कोड़ी का जीवन ब्यतीत करे कुबेर के स्राप से वह तच्छर स्वर्ग से प्रिथवी पर आगिरा और कोड़ी हो गया उसकी इस्त्री भी उससे बिछड़ गए मृत्यु लोक में आकर उसने अनेक भयंकर कष्ट भोगे किन्तु सिव के क्रिपा से उसकी बुद्धी मलीन न हुई और उसे पुर्वजन्म की भी सुध रहे अनेक कष्टों को भोगता हुआ तथा अपने पुर्वजन्मों के कुकर्मों को याद करता हुआ वह हिमाले परवत की तरब चल पड़ा चलते चलते वह मारकंडे रिषी के आस्रम में जा पहुचा वह रिषी अतियंत बृद तपश्वी थे वह दूसरे ब्रह्मा की समान प्रतीत हो रहे थे और उनका वह आस्रम ब्रह्मा की सभा की समान सोभा दे रहा था रिषी को देखकर हेमाली वहां गया और उन्हें प्रडाम करके उनके चड़ों में गिर पड़ा हेमाली को देखकर मारकंडे रिषी ने कहा तुने कौन से निक्रिष्ट कर्म किये हैं जिससे तु कोरी हुआ और भैयानक कष्ट भोग रहा है महर्सी की बात सुनकर हेमाली बोला हेम उनिस्रिष्ट मैं राजा कुबेर का अंचर था मेरा नाम हेमाली है मैं प्रती दिन मान सरोवर से फूल लाकर सीव पूजन के समय कुबेर को दिया करता था एक दिन पत्नी सहवास के सुख में फस जाने के कारण मुझे समय का ज्यान हे नहीं रहा और दोपहर तक पुष्प न पहुचा सका तब उन्होंने मुझे स्राप दिया कि तु अपने इस्त्री का वियोग और मृत्य लोक में जाकर कोड़ी बनकर दुख भोग इस कारण मैं कोड़ी हो गया हूँ तथा प्रिथवी पराकर भयंकर कष्ट भोग रहा हूँ अतह क्रिपा करके आप कोई ऐसा उपाय बतलाएं जिससे मेरी मुक्ती हो जाए मारकंडे रिसी ने कहा ही है माली तुने मेरे शम्मुख सत्य वचन कहे हैं इसलिए मैं तेरे उध्यार के लिए एक ब्रत बताता हूँ यदि तु आसार माह के क्रिष्ण पच्की योगनी नामक एका दसी का बिधान पुर्वक ब्रत करेगा तो तेरे सभी पाव नश्ट हो जाएंगे महर्शी के वचन सुन हे माली अती प्रशन हुआ और उनके वचनों के अंसार योगनी एका दसी का बिधान पुर्वक ब्रत करने लगा इस ब्रत के प्रभाव से अपने पुराने श्वरूप में आ गया और अपनी इस्त्री के साथ शुक पुर्वक रहने लगा हे राजन इस योगनी एका दसी की कथा का फल अठासी सहस्त्र ब्रामणों को भोजन कराने के बराबर है इसके ब्रत से सभी पाप नश्ट हो जाते हैं और अंत में मुझ प्राप्त करके प्राडी स्वर्ग का अधिकारी बनता है मनुश्य को पूजा आदिधर में आलस्य या प्रमान नहीं करना चाहिए अपितु मन को सयम में रख कर सदे भगवान की सीवा में तदपर रहना चाहिए